हम बाहर खड़े होकर के दर्शन करते हैं। पद्म पुराणकार बताते हैं, पवित्रारोपण के विधान में, पवित्रा जो आरोपण करते हैं ठाकुर जी के श्रीकंठ में, उनको जो फल प्राप्त होता है, वही फल दर्शन में भी है। अब जो मेरे पास समय है उसमें मैं, मुझे जो मुख्य कहना था वो कहूँगा, तुलसी की महिमा सुनाऊँगा। क्योंकि तुलसी हमारे जीवन में हमारे साथ एकदम सटी हुई है और उसका हमको रोज काम पड़ता है तो हम उसके साथ रहते हैं, इसलिए तुलसी जी की कुछ बातें आपको बताऊँगा। लिखा है, शंकर भगवान के मुख से ये तुलसी महिमा बताई गई पद्म पुराण में। लिखा है कि तुलसी का महात्म्य भर सुन लेने से जन्म मृत्यु के चक्कर से हम छूट जाते हैं। जन्म जन्म से लेकर मृत्यु तरंग पर्यंत जितने भी पाप हुए हों, केवल तुलसी महात्म्य सुनने से नष्ट हो जाते हैं। सुनिए, लिखा है तुलसी का पत्ता, फूल, मूल, शाखा, छाल, तना और मिट्टी आदि सभी पावन है। तुलसी संभवम सर्वम पावनम मृत्तिकादिकम। जो तुलसी काष्ठ का चंदन श्री कृष्ण को अर्पण करता और उनके श्री विग्रह में भक्तिपूर्वक लगाता है, वो सदा श्री हरि के समीप रमण करता है। यही हरिचंदन है। तुलसी का काष्ठ भी चंदन काष्ठ की तरह घिसा जा सकता है। यही सर्वांगे हरिचंदनम है। इसी को हरिचंदन। तुलसी का काष्ठ इसमें घिस दो, हो गया हरिचंदन, या तुलसी का पत्ता उसमें घिस दिया, हो गया हरिचंदन। ये ठाकुर जी को धराया जाए। जो तुलसी काष्ठ की आग से, तुलसी की जो सूखी लकड़ियाँ हैं, उसको ऐसे ही कचरा समझकर फेंक न दें, इसका भी उपयोग है। लिखा है, जो तुलसी काष्ठ की आग से भगवान के लिए दीप जलाए तो कान खोलकर सुनिए, उसको दस करोड़ दीप दान का फल मिलता है। जो ब्राह्मण तुलसी काष्ठ की अग्नि में हवन करते हैं, उन्हें एक एक सिक्थ अर्थात भात के दाने में अथवा एक एक तिल में अग्निष्टोम यज्ञ का फल मिलता है, जिस यज्ञ के कुंड में तुलसी का एक छोटा सा काष्ठ डाल दिया जाए। फिर लिखा है, तुलसी की लकड़ी की आँच से तैयार किए हुए नैवेद्य का थोड़ा सा भी अन्न भगवान केशव को अर्पण किया जाए तो वो मेरु के समान अन्नदान का फल देने वाला होता है। जो भगवान को तुलसी काष्ठ का धूप देता है, ભગવાનને એટલે આપણે આમ અગરબત્તી સળગાવી એમ સળગાવીને મૂકી દેવાય ને, મેં ટ્રાય કરી લીધી, બોલવું હતું એટલે, પણ બુઝાઈ જાય, એટલે આપણે ઘી કે કંઈક લગાડીને કદાચ કરીએ તો રહેશે. લખ્યું છે कि जो भगवान को तुलसी काष्ठ का धूप देता है, वह उसके फल स्वरूप सौ यज्ञानुष्ठान और सौ गौदान का फल प्राप्त करता है। केवल तुलसी काष्ठ का धूप, ये कचरा समझकर न फेंके। आगे, जो मनुष्य अपने अंग में तुलसी की कीचड़ लगाकर श्री विष्णु का पूजन करता है, उसे एक ही दिन में सौ दिनों के पूजन का फल प्राप्त होता है। ये सब कुछ गीता प्रेस से प्रकाशित पद्म पुराण में आप दर्शन कर सकते हैं। लिखा है, तुलसी की जड़ की मिट्टी से स्नान करने से तीर्थ स्नान का फल मिलता है। जो तुलसी की नई मंजरी से भगवान की पूजा करता है, वो जब तक सूर्य चंद्र है तब तक वो पुण्य भोगता है। तुलसी द्वारा पूजित होकर भगवान श्री हरि भयंकर उत्पातों, रोगों तथा अनेक दुर्निमित्तों का भी नाश कर डालते हैं। फिर लिखा है, प्रतिदिन तुलसी दल से पूजा करेगा कोई व्यक्ति भगवान की तो वह धनवान होता है।
तुलसी की मूर्ति संपूर्ण सिद्धियों को प्रदान करने वाली है। फिर लिखा है, पार्वण श्राद्ध के अवसर पर श्रावण मास में तथा संक्रांति के दिन तुलसी का पौधा लगाना ये अत्यंत पुण्यदायी है। तुलसी की जड़ में ब्रह्मा जी रहते हैं, मध्य भाग में भगवान जनार्दन रहते हैं और मंजरी में रुद्रदेव का निवास है, इसलिए शायद मंजरी रुद्रदेव को चढ़ती है। जिस घर, गाँव या वन में तुलसी का वृक्ष हो, वहाँ जगदीश्वर श्री विष्णु प्रसन्न चित्त होकर निवास करते हैं। उस घर में दरिद्रता नहीं होती, वहाँ दुख, भय, रोग नहीं ठहरते। जहाँ तुलसी की सुगंध लेकर हवा चलती है, वहाँ की दसों दिशाएँ और चारों प्रकार के जीव पवित्र हो जाते हैं। जिस घर में तुलसी के मूल की मिट्टी हो, वहाँ संपूर्ण देवता तथा कल्याणमयी भगवान श्री हरि सर्वदा स्थित रहते हैं। विशेषतः अब ये थोड़ा अनजान सा लगेगा, पर सुनेंगे तो बड़ा आनंद आएगा। लिखा है, विशेषतः शिव मंदिर में यदि तुलसी का वृक्ष लगाया जाए तो उसमें से जितने बीज तैयार होते हैं, मंजरी और मंजरी जब सूख जाए तो उसमें से बीज तैयार होते हैं, उसी को बो दें, आपको कहीं उसके पौधे लेने जाने की ज़रूरत नहीं, अपनी ही तुलसी से बार बार आप अपना तुलसी का पौधा नया कर लेंगे। तो मंजरियों को संभालना चाहिए, उससे वहीं फिर हमको ये विदेशों में रहने वाले जब तुलसी संभालना चाहें तो उनके लिए बहुत अच्छा ये मंजरी वाला उपाय है। तो लिखा है कि शिव मंदिर में यदि तुलसी का वृक्ष लगाया जाए तो उसमें से जितने बीज तैयार होते हैं, फिर कान खोल के सुने, उतने ही युगों तक मनुष्य स्वर्गलोक में निवास करता है। भगवान के समीप पृथ्वी तल पर तुलसी लगाने से सदा वैकुंठ की प्राप्ति तुलसी सर्वत्र पवित्र है और पुण्य तीर्थों में वो अधिक पावन मानी गई है। और फिर लिखा है कि तुलसी वृक्ष के बगीचे का दर्शन और स्पर्श कर लेने मात्र से भी ब्रह्म हत्या आदि पाप नष्ट हो जाते हैं। जिनका मृत शरीर, अब थोड़ी और्ध्वदेहिक बातें भी कर लें और फिर मैं पूरा करूँगा। लिखा है, जिनका मृत शरीर तुलसी काष्ठ की आग से जलाया जाता है, वे विष्णु लोक में जाते हैं। ये जब से मैंने पढ़ा है, मैं मैं जहाँ भी पहुँचता हूँ, किसी की अर्थी वगैरह को देखता हूँ, अपने घर से तुलसी काष्ठ ले जाता हूँ या वहाँ कहीं खोज करके उसमें डाल देता हूँ। इसमें सबसे पहली मेरी दादी माँ थी। मैंने जब पढ़ा तो उसके बाद सबसे पहली जो भगवान के धाम में गई वो मेरी दादी थी और मैंने उसी इस इस वचन को याद करके तुलसी काष्ठ कर दिया। मैंने कहा, वह तो वैसे ही जाएगी, हवेली में ज़िंदगी भर ठाकुर जी की सेवा करने वाली क्यों वैकुंठ में नहीं जाएगी? वो तो यहाँ थी तब भी वैकुंठ में थी। तो ये करने जैसा है, ये हम कर सकते हैं, इसलिए मैं कह रहा हूँ। जिनका मृत शरीर तुलसी काष्ठ की आग से जलाया जाता है, वे विष्णुलोक में जाते हैं। मृत व्यक्ति यदि व्यभिचार आदि किसी भी पाप से ग्रस्त हो, तुलसी काष्ठ की अग्नि से देह का संस्कार होगा तो वो शुद्ध हो जाएगा। लिखा है, जिसकी मृत्यु के समय श्री हरि का कीर्तन, स्मरण और तुलसी की लकड़ी से जिस शरीर का दाह किया जाए, उसका पुनर्जन्म नहीं होता। आपको लगेगा कि इतने सारे तुलसी काष्ठ कहाँ से लाएँ? क्योंकि मनुष्य शरीर के लिए तो ज़्यादा चाहिए। तो यहाँ लिख दिया है, यदि दाह संस्कार के समय अन्य लकड़ियों के भीतर एक भी तुलसी काष्ठ हो तो करोड़ों पापों से युक्त होने पर भी मनुष्य की मुक्ति हो जाती है।
तुलसी काष्ठ से मिश्रित होने पर सभी काष्ठ पवित्र हो जाते हैं। वैसे श्मशान में यदि कभी जाना हो तो लिखा है कि श्मशान का वो जो मृतक अग्नि है, चिता जब जलाई जाए तो मृतक जो अग्नि है उसमें से जो धुआँ उठता है, वो धुआँ यदि स्पर्श कर जाए तो लिखा है कि जन्म भर किया हुआ पुण्य खत्म हो जाता है। अब यहाँ और कुछ लिखा है, यदि तुलसी का स्पर्श करा दिया जाए तो क्या होगा? लिखा है, जिस अग्निशाला या श्मशान में घी के साथ तुलसी काष्ठ की अग्नि प्रज्वलित होती है, वहाँ जाने से मनुष्यों का पातक भस्म हो जाता है। उसमें पुण्य भस्म हो जाने की बात है, यहाँ पाप भस्म हो जाने की बात आई। तुलसी काष्ठ की अग्नि से मृत मनुष्य का दाह होता देख क्या होता है? बोले, विष्णुदूत ही आकर उसको वैकुंठ में ले जाते हैं। वो करोड़ों जन्मों के पापों से मुक्त होकर भगवान विष्णु को प्राप्त करता है। जो मनुष्य तुलसी काष्ठ की अग्नि में जलाए जाते हैं, उन्हें विमान पर बैठकर वैकुंठ में जाते देखकर देवता उनके ऊपर पुष्पांजलि चढ़ाते हैं। ऐसे जीव को देखकर भगवान विष्णु और शिव संतुष्ट होते हैं और लिखा है, श्री जनार्दन सामने जाकर हाथ पकड़कर अपने अक्षरधाम में ले जाते हैं। और फिर पिंडदान की बात, पिंडदान में ये लिखा है कि तुलसी दल को मिलाकर पिंडदान करने से सौ वर्ष तक पितर तृप्त रहते हैं। ये तो किया ही जाता है। तुलसी वन की छाया में पितरों को तर्पण करना चाहिए। वहाँ किया हुआ पिंडदान लिखा है पितरों के लिए अक्षय होता है। और बसो दो सौ साठवां अध्याय, इसमें समुद्र मंथन की कथा है। और समुद्र मंथन की कथा में नई बात लिखा है, महालक्ष्मी जी प्रकट हुई, फिर चंद्रमा प्रकट हुए, और पद्म पुराण का वचन है कि चंद्रमा प्रकट हुए जो हम सबके मामा हैं। पद्म पुराण में लिखा है कि चंद्रमा हम सबके मामा हैं। ये केवल हमारी दादियों से सुना हुआ नहीं है, पुराण भी इसके साक्षी देता है कि चंद्रमा सबके मामा है। अब मैया है महालक्ष्मी जी, श्री जी और मामा हो गए ना। और फिर लिखा है कि इनके बाद समुद्र मंथन से भगवान श्री हरि की पत्नी तुलसी जी प्रकट हुई, जो परम पवित्र है और संपूर्ण विश्व को पावन बनाने वाली है। जगन माता तुलसी का प्रादुर्भाव श्री हरि की पूजा के लिए ही हुआ है। और सच में कभी भी श्री हरि का दर्शन करिए, मंगला के बाद जब ऋषि कुमार ठाकुर जी को सजा देते हैं पुष्पों की मालाओं से, तो उनके चरणों का फिर दर्शन नहीं होता। वो इसलिए नहीं कि नहीं कराना चाहते, लेकिन इसलिए कि उसमें तुलसी से वो दोनों चरण अच्छा देते रहते हैं। अंत में श्री राजेंद्र दास जी महाराज के द्वारा सुनी हुई एक बात कह करके पूरा करूँगा। उन्होंने कहा कि तुलसी जी क्यों इतनी ज्यादा चढ़ाई जाती हैं? बोले इसलिए चढ़ाई जाती हैं कि तुलसी की जो मंजरी होती है, उस मंजरी में सफेद छोटे-छोटे फूल होते हैं, उसमें से कोई सुगंध आती है। मैंने तो कोशिश करी, लेकिन मेरी इस प्राकृत नासिका को उसमें से कोई गंध नहीं मैं प्राप्त कर सका, उतना पता नहीं मेरा पुण्य नहीं होगा। पर उसमें से जो सुगंध आती है, महाराज जी ने कहा, श्री राजेंद्र दास जी महाराज ने कहा कि वही सुगंध श्री राधा जी, श्री श्री जी के शरीर से आती है और इसलिए ठाकुर जी को तुलसी जी ज्यादा पसंद है।
हम सब ऋषि कुमारों को यहाँ पुराण प्रवचन के लिए अवसर दिया गया। इसके लिए अवसर के प्रदाता करुणा निधान पूज्य भाई श्री के चरणों में हम सब ऋषि कुमारों की ओर से बार बार दंडवत प्रणाम करता हूँ। आप सब ने बड़े प्रेम से सुना, इसलिए हम सब ऋषि कुमार आपके आभारी हैं। कृतज्ञता पूर्वक पुनः पुनः पूज्य भाई श्री के चरणों में प्रणाम, पूज्य स्वामी जी श्री माधवप्रिय स्वामी जी के चरणों में प्रणाम।